Hello students, welcome again. So मैं उम्मीद करता हूँ फर्स्ट वीडियो से आपने यूज़र इंटरफेस को अच्छे से समझा है। मुझे कुछ इनपुट्स भी मिले हैं, उन इनपुट्स की हेल्प से आई थिंक आप लोगों के क्लैरिफिकेशन मिल रहे हैं। अब आज हम बात करने वाले हैं कि सेटिंग्स को हम कैसे सेट करेंगे, कैसे हम लोग सेटिंग्स करेंगे जो यूज़फुल रहेगा, जो हमारी हेल्प करता है ड्रॉ करने में। तो सबसे पहले आप ध्यान दें, आप लास्ट में यहाँ आपको तीन वर्ट हॉरिजॉन्टल लाइंस नज़र आ रही हैं, जहाँ पर मैंने कर्सर लिया है। आप कर्सर पर ध्यान देंगे, कस्टमाइजेशन का एक ऑप्शन है, मैंने वहाँ पर क्लिक किया, आपके सामने ये कुछ ऑप्शंस आ गए। यहाँ से आपको dynamic input पर टिक कर देना है। dynamic input पर जब टिक होगा, आपके पास यहाँ नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा dynamic input के लिए। ये dynamic input क्या होता है, जैसे मैंने कमांड टाइप किया, लाइन एल लिखा मैंने, आप अपने कर्सर के साथ देखिए ऑप्शन आ रहा है, मैंने लाइन कमांड ले लिया है। अभी ये कर्सर के साथ जो ये इनपुट मांग रहा है, कुछ सिस्टम्स में जिनके पास अच्छा ग्राफिक्स नहीं होगा या प्रोसेसर अच्छा नहीं होगा, वहाँ पे ये थोड़ा आपके AutoCAD की वर्किंग को थोड़ा स्लो कर देता है। तो ये ओपन करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आप इसको यहाँ से क्लिक करके टर्न ऑफ कर सकते हैं, dynamic input बंद हो जाएगा। जब हमें ज़रूरत होगी आप यहाँ पर आकर इसको क्लिक करके ऑन भी कर पाएंगे। इसलिए दूसरी बात करते हैं, जो पीछे के आपको ये बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं, ग्रिड्स नज़र आ रहे हैं, आप चाहते हैं इनको क्लोज करना, आप यहाँ नीचे आइए, आप यहाँ पर भी क्लिक कर दीजिए, वो ग्रिड्स भी ऑफ हो जाएंगे। Background colour by default black नहीं होता है जब आप AutoCAD इंस्टॉल करते हैं। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप कहीं भी इस वर्किंग एरिया पर राइट क्लिक करेंगे, ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। ऑप्शंस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला टैब आता है फाइल का, दूसरा टैब होगा डिस्प्ले का। डिस्प्ले टैब में यहाँ नीचे कलर्स का एक ऑप्शन आएगा, कलर्स पर आप क्लिक करिए। यहाँ यूनिफॉर्म बैकग्राउंड सेलेक्टेड है, यहाँ से आप अपना कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने ब्लैक कलर सेलेक्ट किया है, अप्लाई कर दिया है, बैकग्राउंड कलर मेरा ब्लैक है। उसके बाद ये यहाँ एक क्रॉस हेयर का साइज आ रहा है, बाय डिफॉल्ट यहाँ फाइव होता है। मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूँ तो जो क्रॉस हेयर का साइज होगा वो अराउंड टेंटेटिवली आप 19 या 20 आप ले लें, एक सफिशिएंट बेटर साइज होता है जो आपकी हेल्प करेगा आगे बहुत। उसके बाद नेक्स्ट जो टैब पर हम लोग मूव ऑन होंगे वो होगा ड्राफ्टिंग टैब। ड्राफ्टिंग टैब में नीचे आपको ऑप्शंस मिलते हैं, ऑटो स्नैप मार्कर साइज। मैंने इसको यहाँ से ऑटो स्नैप को थोड़ा सा अराउंड 50% टैब के बिल्कुल बीच में ले आया हूँ। जिस टैब के बाद, ड्राफ्टिंग टैब के बाद मैं सिलेक्शन टैब पर जा रहा हूँ। मैंने यहाँ से ये जो पिक बॉक्स का साइज़ है इसको अप्रॉक्स मिडिल कर दिया है और ग्रिप साइज़ को थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया है। ये बहुत बेनिफिशियल सेटिंग्स होंगी जब आप कोई ड्राइंग बनाएंगे उस वक्त आपको समझ आएगा इनका क्या हेल्प है। आपने सब सेटिंग कर दिया, आपने अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद आपने ओके किया, आपका सेटिंग्स कंप्लीट हो गया है। इन सेटिंग्स के साथ ही हम आगे वीडियोस में, आगे आने वाली वीडियोस में कुछ ड्राइंग्स भी बनाएंगे। सबसे पहले हम लोग का सेटिंग्स था। अब जब आप यूज़ समझते हैं कि हमारा यूज़ क्या है, यूज़ को समझने के लिए मैंने एक ड्राइंग ओपन की है। सपोज अब मेरे पास एक कोई ड्राइंग है, मैं मॉडल पर आ जाता हूँ, ये ड्राइंग है। अब माउस का हमारा क्या यूज़ रहेगा, इस यूज़ को समझने के लिए एक कोई भी ड्राइंग की रिक्वायरमेंट होती है तो आप कोई भी सैंपल ड्राइंग ओपन कर सकते हैं। सैंपल ड्राइंग जब आप स्टार्ट टैब पर जाते हैं आपके सामने यहाँ कुछ सैंपल ड्राइंग्स दिखती हैं रिसेंट डॉक्यूमेंट्स में, आप ओपन कर सकते हैं। सो, इसमें माउस का रोल समझने के लिए, अब माउस में देखिए, माउस में तीन बटन होते हैं, एक लेफ्ट क्लिक होता है, एक राइट क्लिक होता है, एक स्क्रॉल होता है। इसको समझने के लिए, कीबोर्ड की कीज को समझाने के लिए मैं एक सॉफ्टवेयर को इनेबल करूंगा। आपको यहाँ देखिए, जहाँ आपको नीचे यूसीएस आइकन नजर आ रहा है, एक्स और वाई एक्सिस, मॉडल, लेआउट, यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा जहाँ पर अगर मैं कोई भी कीबोर्ड की पी की को प्रेस करूंगा या माउस को यूज करूंगा तो वहां वो नोटिफिकेशन दे देगा। उसको इनेबल मैं कर रहा हूं, मैंने इनेबल कर लिया है एक क्यू आई प्रेस लाइट एक सॉफ्टवेयर होता है उसको। अब आप देखो, मैंने माउस का मैंने लेफ्ट क्लिक किया तो नीचे देखो यहाँ एक नोटिफिकेशन आ गया है, लेफ्ट क्लिक। मैंने राइट क्लिक किया, यहाँ नोटिफिकेशन आ गया राइट क्लिक। तो कोई भी की मैं प्रेस करूंगा आपको नीचे यहाँ नोटिफिकेशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, अब मैंने स्पेस बार प्रेस किया, नीचे देखो स्पेस आ गया है। मैंने माउस का लेफ्ट क्लिक किया, नीचे लेफ्ट क्लिक आ गया। यानी कि ये आपकी बहुत हेल्प करेगा, मैं कौन कौन सी की को प्रेस कर रहा हूँ आपको समझने में बहुत आसानी रहेगी। अब बात करते हैं वापस से माउस के फंक्शन की। मैंने माउस का मिडिल क्लिक, देखो मिडिल क्लिक का मतलब होता है स्क्रॉल, जो स्क्रॉल होता है अप और डाउन करने के लिए, मैंने वो होल्ड किया हुआ है, नीचे होल्ड भी लिखा रहा है माउस क्लिक के राइट साइड पे। मैंने ऊपर व्हील किया, नीचे व्हील, व्हील का मतलब होता है मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, ये जूम इन कर रहा है, ये जूम आउट कर रहा है, downward, zoom in, wheel up side, arrow से नजर आ रहा है आपको। व्हील को मैं डाउन कर रहा हूं, डाउन साइड का मतलब जूम आउट। तो जूम इन या जूम आउट आप स्क्रॉल से कर सकते हैं। आप स्क्रॉल प्रेस करके आप ऐसे कर सकते हैं, होल्ड करके रखना है, स्क्रॉल छोड़ना नहीं है। तो अब आपको लेफ्ट कॉर्नर पर जो ऑप्शंस मिल रहे हैं वहां से आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी कि मैं कौन सी की प्रेस कर रहा हूं ये समझने के लिए। आगे जब आप जूम इन जूम आउट करते हैं, जूम इन जूम आउट में देखिए, अब सपोज आपको अगर मैं पहले ये 6123 नंबर है, ये केबिन है एक जेन रूपिन 6123, आप इस केबिन के अंदर ये जो एक, एक ऑब्जेक्ट है आप इसको जूम आउट करके देख, इसको जूम इन करके देखना चाहते हैं, बड़ा करके देखना चाहते हैं, लेकिन आपके कर्सर की पोजीशन कहाँ है, ये 6126 के अंदर है। आप ऐसे बड़ा करोगे तो क्या होगा, देखो 6126 का एरिया बड़ा हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपके कर्सर की पोजीशन वहां है। अगर आपको ये एरिया जूम इन करना है तो आप अपने कर्सर को भी वहीं पर रखें। अब जूम इन करें तो आप देखो जहां पर आपकी कर्सर की पोजीशन होती है वही एरिया जूम इन या जूम आउट होता है। तो आपके कर्सर की पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है जूम इन या जूम आउट करते वक्त।
जहां आप कर्सर को ले जाएंगे उसी एरिया को वो जूम इन या जूम आउट करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। ये समझाने के लिए इतना काफ़ी है। ये कंप्लीट सेटिंग्स आप लोगों का हो गया है। इस सेटिंग्स के बाद नेक्स्ट आने वाली वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा कि हम ड्राइंग यूनिट्स को कैसे सेट करते हैं और ड्रॉ कमांड्स कैसे यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे यूनिट्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में। सो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।